स्वागत है आफ सभी का स्टड़ी हाई पर रआज हम आपकी लेकिया है हिमाचल प्रदिश बुजट 2019 वॉल्यूम वन हिमाचल प्रदिश बुजट 2018 आज व्रीलिज हो गिया है और इसकी हम वॉल्यूम वन लेकिया है काफी लंबा है budget और इसमें मैंने इसे दो volume में cover करूँगा आज volume 1 लेके आया हूँ और कल volume 2 upload किया जाएगा और काफी जादा important information है इस बार के budget में भी और budget हमेशा की तरह ही important होता है तो चलिए देड़ना करते हूँ शुरुआत करते हैं मेरा नाम है अंकित नर्याल और शुर सारी हर notification सबसे पहले सबसे time पर मिलेगी और हिमाचल जी के related information और counterface आपको यहाँ पर मिलेंगे और अब आप हमें Facebook पर भी join कर सकते हैं या इस link को आप search करेंगे तब भी हमें Facebook पर पहुंच सकते हैं हमारी तरफ और यह आपकी duties वीडियो को ज़रूर ज़र ज़र शेयर कीज ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं budget के बारे में तो चलिए पहला जो सवाल है थोड़ा सा discussion भी है और कुछ question भी मैं लेके आया हूं काफी थोड़ा लंबा होगी वीडियो ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं our government will start which system for non judicial stamp papers under which citizen will be able to generate the stamp on their own through the online system at home or office देकि हमारी सरकार ने अ non judicial system लाया जाएगा ठीक है तो वो non judicial stamp paper का होगा और जो भी नागरी के हैं हमारे प्रदेश के वो अब उन्हें कोई भी stamp लगवाने की जरूरत नहीं होगी वो सारा काम online हो जाएगा ठीक है जैसे आपको जाना पढ़ता था ठीक है तो जो आपकी भी तसील होती थी जहां पर भी आपके papers बनते हैं official government के तो वहां पर stamp लगवाना जरूरी होती है हर विभाग की stamp लगना जरूरी होती है कोई भी काम के लिए तो अब वो आपका काम online हो जाएगा तो उस system का नाम क्या रखा गया है उस system का नाम रखा गया है e stamping system ये 2018 में लागू की जाएगी तो याद र वर्ष में जो हमारी सरकार है हिमाजर प्रदेश की उन्होंने भारत नेट का कौन सा फेस लागू करेंगे 2018 में ताकि ग्राम पंचायत में optical fiber के थ्रू internet पहुंच सके internet सेवा पहुंच सके तो यह है आपका भारत नेट फेस टू तो फेस टू इंप्लिमेंट होगा 2018 में आग देखी काफी paper का इस्तमाल होता है जिसके वज़े काफी paid काटे जाते हैं तो इस चीज़ को खदम करने के लिए और सब कुछ online करने के लिए 2017 में 5 department ऐसे थे जिने e-offices बनाया गया तो अब 2018 में क्या लक्ष रखा है कितने offices को और बनाया जाएगा यह है आपके 5 और जितने department है उनको e-office किया जाएगा और यह लक्ष है अगले 5 साल तक जितने भी department है उनको e-office के तहत ले आया जाएगा तो याद रखे का इस साल कुल 5 ने department है जिने e-office के तहत कर दिया जाएगा ठीके आगे बढ़ते हैं दिखिए अब जो इस गतवर्ष की बात करें कि annual plan कितना है यह मैंने अपने क्रेंडेविस में डिसकस किया था यह कुल 63 सो करोड रुपया 2018-19 में सरकार budget में लेकी आई है जो खर्चा करेगी और यह याद रखेगा कि यह 2018 का है 2017 में 5700 करोड रुपया जो annual plan का budget था और यह 600 इस वर्ष 600 करोड रुपया जादा है 2017 के मुकाबले तो की ध्यान रखिएगा schedule class component plan के लिए 300 करोड में से 1587 करोड रुपय खर्चे जाएंगे schedule class component plan के लिए उसके बाद उसमें से 567 करोड ट्राइबल सब प्लैन के लिए खर्चे जाएंगे और backward area सब प्लैन के लिए 75 करोड रुपीज खर्चे जाएंगे तो इस चीज पर थोड़ a booklet on various welfare schemes and how to avail benefit under them देखे हमारी जो सरकार है 2018 में एक booklet launch करेगी जितनी भी उनकी schemes चलेंगी 2018 में बीजेपी जो government है जो भी वो schemes launch करेगी उस booklet में पूरी जानकारी दी जाएगी और ये आपको आपके जो राशन की दुकाने हैं वहाँ पर भी मिल जाएगी और कोई भी आप government जो जो अभी अभी launch की गई बताये गया है budget में उसके बारे में उसका नाम होगा जन अधिकार पुस्तिका तो याद रखेगा जन अधिकार पुस्तिका होगा उसका नाम ठीक है चली आगे बढ़ते हैं in order to bring transparency and efficiency in government procurement process all the tenders have value above what value will be carried out online using e-procurement portal ठीक है transparency और efficiency बढ़ाने के लिए जितने भी government के जो tenders होते हैं ठीक है तो उनको अब online कर दिया जाएगा ताकि transparency बनी रहे ठीक है काफी सारे tender भरे जाते हैं अलग अलग विभागों में ठीक है तो कितनी जो सीमा है वो तै की गई है देखिए जो पांच लाग के उपर उपर जितने भी tender होंगे वो अब आप उन्हें online check किया जा सकता है कैसे दिये जाएंगे जो भी उनके allotment होगी पांच लाग से उपर तो याद रखेगा पांच लाग तो आगे बढ़ते हैं what amount is allocated to IT park in district Kangda will be done exponentially to attract investment in this sector ठीक है देखिए IT park जो district Kangda में है उसके लिए कितना fund spend किया गया जाएगा 2018 में ये किया जाएगा 12 crore रुपया तो ये budget में अभी अभी announcement किया गया है चलिए आगे बढ़ते हैं Under which scheme in 2018 a community bhaven will be constructed with an outlay of rupees 30 lakh in every consistency in next two years देखिए हिमाचल प्रदेश में जितनी भी consistency है ठीक है इस वर्ष 2018 में उसमें मतलब को हर consistency में community bhaven बनाये जाएंगे ठीक है तो अगले दो साल में तो उसके लिए कुल पैसा खर्चा गया है 30 lakh रुपया तो अब आपको scheme का नाम बताना है scheme का नाम है मुख्य मंतरी लोक भवन तो याद रखेगा मुख्य मंतरी लोक भवन और देखिए काफी जादा था इस वजह से मुझे दो section बनाने पड़े क्योंकि अच्छे से discuss करने में थोड़ा सा time लगता है और लंबी वीडियो बना पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है इसलिए दो हिस्सों में लाएंगा ठीक है तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब बात करेंगे विधायक शेत्र विकास निधी योजना की देखिए विधायक शेत्र विकास निधी योजना government raised the grant from 1.10 to what amount in 2018 देखिए अभी अभी विधायक शेत्र विकास निधी योजना में सरक यह है 1.25 करोड ठीक है तो इतना बजट इंक्रीज कर दिया है तकरीबन 0.15 करोड इंक्रीज किया गया है त्याद रखेगा आगे बढ़ते हैं अब हम बात करेंगे आपकी जो food subsidy scheme है देखिए under food subsidy scheme 2018 में 3 दाल 2 लीटर edible oil और 1 किलो आड़ा salt दिया जाएगा हर राशन कार्ड holder को तो कितना पैसा इसमें 2018 में खर्च किया जाएगा इन सब के लिए यह होगा 220 करोड रुपया तो जुरूर ध्यान रखेगा आगे बढ़ते हैं what is the percentage of the household in हिमाचल have LPG connection according to budget 2013 देखिए 2018 के budget में एक fact निकल कर आया है कि जो हिमाचल प्रदेश में कितनी percentage है जो LPG connection इस्तमाल करती है यह कुल 92% और अभी भी आठ प्रतिशत ऐसे हैं जो LPG connection नहीं ले पा रहे हैं ठीक है तो यह चीज़ याद रखेगा दोनों आपसे पूछा 8% वाला भी और 92% वाला fact भी पूछा जा सकता है ठीक है अब हम बात करेंगे आगे आपकी women empowerment के लिए for women empowerment and environment conservation which new scheme is launched in 2018 हिमा की है जिसका नाम क्या है उसका नाम है हिमाचल ग्रेहनी सुविधा योजना याद रखेगा और इसके लिए 12 करोड रूपय अब इसको समझना होगा देखिए जब भी मैंने बात की कि 8 परिशत अभी LPG connection नहीं ले पा रही है तो उन women's को इस योजना के तहत cover किया जाएगा और जो हमारी प्रदान मंतरी उजवला योजना थी उसके तैर 92 पर मतलब जिन लोगों को भी मिला है लेकिन अब हिमाचल प्रदेश में एक अलग से इसके पैरलल एक scheme रन की जाएगी इसका नाम है हिमाचल ग्रेहनी सुविधा योजना ताकि जो लकडियां काटी जाती हैं जिसके लिए फ्यूल के लिए उसको उसके जरीए environment conserve किया जा सके protect किया जा सके और woman की भी empowerment हो सके इसलिए हिमाचल ग्रेहनी सुविधा योजना लागू की जाएगी 2018 में ठीक है आगे बढ़ते हैं तो तक्रीबन दो तीहाई two-third तो मतलब one-third ही ऐसे हैं जो और व्यवसाओं से जुड़े हुए है तक्रीबन two by three आपकी अबादी जो है माचल पुदेश की horty culture और agriculture से जुड़ी हुई है चलिए अब आगे बात करते हैं अब बात करेंगे कुछ important information है देखिए जाइका के लिए एक हजार करोड फेस्टू प्रोजेक्ट दिये गए है जाइका के लिए टू जितने भी डिस्टिक्ट में for crop diversification के लिए तो याद रखेगा जाइका जो चल रहा है जपान की collaboration के साथ ठीक है उसके लिए कितना रुपया दिया गया है एक हजार करोड रुपया दिया ग क्रोड दस क्रोड रुपया एलोकेट किया गया है तो याद रखेगा ठीक है अब आगे बढ़ते हैं प्रदान मंतरी फसल बीमा योजना के लिए इस वर्ष रुपीस 229 क्रोड दिये गए हैं और वेदर बेस्ट इंशोरेंस कीम के लिए भी कुल मिलाके दोनों के लिए इत क्रेड किया जाएगा और खोला जाएगा उसके लिए कितना फंड 2018 में दिया गया है वह कुल 150 क्रोड रुपे चलिए बात करते हैं इरिगेशन की इरिगेशन section में काफी कुछ किया है सरकार ने irrigation and agriculture sector में बहुत कुछ किया है तो इस पर बात करते हैं दिए for irrigation purpose what amount is allocated in 2018-19 for construction of field channel देखे जितनी भी अभी fields है हिमाजल पुर्देश की अभी भी पूरी तरह वो पानी से connect नहीं हुई है तो इस वर्ष कुल कितने पैसे दिये गए हैं सरकार के दवारा 2018 के लिए वो है 130 करोड रुपया दिया गया है ठीक है इसी irrigation section में एक और scheme launch की गई है देखे अंडर प् 3 financial airs देखे प्रधान मंतरी क्रीशी संचाई योजना के तैत कितनी minor irrigation schemes लागू की जाएंगी पूरे हिमाचल प्रदेश में ठीक है और जिसका खर्च आएगा कुल allocate fund किया गया है 338 करोड रुपया तो कुल वो minor schemes है 111 तो इनका number याद रखेगा योजना का नाम याद रखे इसी में irrigation section में को और योजना है इसको launch किया गया है देखिए for the construction of check dams and ponds a new scheme is launched in budget 2018 by हिमाचल प्रदेश तो कौन सी है देखिए इसका नाम है जल से क्रिशी को बल ठीक है याद रखेगा जल से क्रिशी को बल यह scheme launch की गई है इसमें हम dams check dams बनाए जाएंगे और नए ponds बन जाएंगे उनकी construction के लिए तो इसका याद रखे और इसका कुल budget गोशित किया गया है 250 क्रोड रुपया ठीक है तो important है याद रखेगा आगे बढ़ते हैं under which scheme besides renovating the source location of cool strengthening of cool in common area will be undertaken देखिए किस scheme के तहती है भी irrigation से जुड़ा हो है जो आगके कुल होती है छोटी छोटी scheme ठीक है जो अभी 2018 में launch किया और इसके लिए budget है 150 क्रोड रुपया ठीक है तो याद रखेगा आगे बढ़ते हैं under which scheme the solar pumps will be installed to lift the water for irrigation along the unnecessary infrastructure देखिए solar pumps को install किया जाएगा ठीक है water irrigation purpose के लिए तो उस किस scheme के तहत उन्हें install किया जाएगा उसका नाम है सौर सिंचाई योजना औ 200 क्रोड रुपया important information है तो याद रखेगा अब थोड़ी सिंदर डालेंगे हम आपकी agriculture and husbandry की ओपर और horticulture section BC में discuss किया जाएगा ठीक है तो अब बात करते है according to budget 2018 how many farmers covering an area 21473 hectare have already adopted organic farming देखिए budget 2018 के से एक और नया fact आया है वोज आगर हुआ है कि हिमाजन प्रदेश के 21473 hectare area पे जो farmers काम कर रहे हैं तो उन्होंने organic farming adopt की है तो उनका number कितना है उनका number है 39,790 तो कुल इतने farmers ने भी तक organic farming adopt कर ली है तो काफी important information है अब आगे बात करते हैं जो काफी burning topic रहा है उस मुद्दे का भी zero budget natural farming का देखिए in order to increase zero budget natural farming which new scheme is launched in 2018 for training necessary equipment bio pesticide and bio insecticide देखिए अगर जिन लोगों ने अभी तक हमारी zero budget natural farming वाली वीडियो नहीं देखिए प्लीज उस वीडियो को जरूर देखिए आपके बहुत सारे concept clear हो जाएंगे तो उसी में इस budget में भी काफी कुछ announce किया गया देखिए zero budget natural farming के तरह एक नए scheme launch की गई है जिसके जो सरकार लोगों को encourage करेगी zero budget natural farming के लिए और उसके थिरूप महिया करवाएंगे equipment bio pesticide bio insecticide देखिए ऐसे pesticides होते हैं living organisms जो जो पस्ट जो पेस्ट या जो भी कीडे खराब करते हैं उनको मारते हैं ठीक है तो ऐसे करके bio insecticide bio pesticide ठीक है तो जो environment को harm नहीं करेंगे ठीक है और उन इसे को लावुफ किया जाएगा यह है आपकी प्राकृतिक खेती कौशल किसान तो योजना का नाम याद रखेगा और इसमें 25 क्रोड रुपया दिया गया है इस वर्ष 2018 के लिए ठीक है तो थोड़ा ध्यान रखेगा किस वर्ष के लिए दिया है कुछ में तीन साल के मिशन स्कीम और मेंटेनिंग और मॉनिटरिंग देहल्ट ऑफ के लिए के लिए के लिए के लिए उनकी इजाल सहथा पैदावार करने के लिए ठीक है अंडर राश्क्रेगो कुल मिशन स्कीम कितने नकुल स्वास्ते पत्र दिये जाएंगे यह है 7.7 लाक हेल्थ कार्ट इत 18-19 for the construction of poly houses for increasing protected cultivation देखें poly houses के उपर सरकार ने काफी पिछले सालों में जो पिछली सारकार थी उसने भी बहुत काम किया है लेकिन कुछ खास असर नहीं हुआ है practically ठीक है कुछ जगा काफी अच्छा काम हुआ है लेकिन कुछ district में ऐसा है कुछ बहुत ही जादा मतलब खराब तो अभी उसके लिए एक बजट लॉइस डाल दिया गया है 23 क्रोड रुपया दिया गया है ताकि नए पॉली हाइस की construction हो सके और इंप्रूब किया जाए प्रोटेक्टिड क्ल्टिवेशन को ठीक है थोड़ी सी मैं प्रोटेक्टिड क्ल्टिवेशन की बात करना चाहूँ तो योजना का नाम क्या है जिसमें 23 क्रोड रुपया दिया गया है construction of poly house का उसका नाम है वायस परमाज सुरजगार योजना तो इसका नाम याद रखिएगा important है amount याद रखिएगा 23 क्रोड रुपया दिया गया आगे बढ़ते हैं under मुख्यमंतरी green house renovation scheme what percent subsidy on renovating damage policy by government in 2020 देख कि बहुत ही मुश्किल बहुत महिंगी है उसकी services तो सरकार ने जो एक इस वर्ष फंड इस वर्ष एक step उठाया है कि वह subsidy देगी अगर आपका कोई नुकसान हो जाता है जैसे 10,000 का नुकसान हो जाता है तो अगर आप 10,000 की कुछ repair करवाते हैं तो उसमें आपको 50% renovation renovation मतलब देगी सरकार तो 50% खर्च सरकार उठाएगी तो अच्छा गदम है ठीक है तो याद रखेगा किस scheme के दायक है मुख्यमंत्री green house renovation scheme के दायक है चलिए आगे बढ़ते हैं government will provide 60% subsidy for installation of anti-hail guns to horticulturist under which new scheme देखिए अभी सरकार ने कहा है budget में 60% subsidy दी जाएगी anti-hail guns maintenance installation के लिए जितने भी horticulturist है किस नए scheme के दायत उस scheme का नाम है बागवानी सुरक्षा योजना और इसमें 10 करोड रुपया sanction किया गया है 2018 ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं to curb menace created by monkeys wild animals and abundant cattle in agriculture sector which new scheme is launched by HP government in 2018 budget देखिए अभी अभी control करने के लिए जो monkeys या जो भी जंगली जानवर और यह आवारा पशू है तो agriculture को harm करते हैं जितने भी खेट हैं उनमें नुकसान पहुंचाते हैं तो उसकी उनको control करने के लिए सरकार ने इस वर्ष 2018 में एक नई scheme launch की है उस scheme का नाम क्या है उस scheme का नाम है मुख्य मंतरी खेट संगरक्षन योजना और इस for installing a solar fencing देखिए कितनी subsidy provide किरवाई जाएगी अगर तीन या तीन से जादा farmer एक proposal भेजते हैं solar fencing की तो उन्हें 85% की subsidy दी जाएगी तो एक काफी अच्छा कदम है सरकार की प्रक्स से solar fencing provide करवाने का ठीक है तो चलिए अब थोड़े सी बात करते हाटी कल्चर की भी तो काफ भी कुछ है देखिए अभी मैंने discuss भी किया था देखिए World Bank ने 2018 में Horticulture Development Project World Bank Fund करेगा और उसके लिए पैसा देगा 1134 करोड रुपया दिया जाएगा ठीक है और उसमें से कुल 100 करोड इस गतवर्ष इस्तमाल किया जाएगा 2018 में तो ध्यान रखिएगा ठीक है अब यह जो यह किसलिए यूज किया जाएगा कुल setting up 2600 orchards of apple ठीक है यह बगीचे बनाने के लिए किया जाएगा ताकि जाल साधा different varieties ग्रोग करवाई जा सकें by grafting और अलग-अलग methods के तुरू उसके बाद setting up orchards of fruit mango, leechy, guava, citrus about 400 hectare area में orchards sets किया जाएगे mango, leechy, guava के related और इसमें training भी field training दी जाएगी जो भी horticulture technical staff है उसको from जो experts आएंगे New Zealand से तो देखिए New Zealand मदद करेगा horticulture promotion के लिए हिमाचल प्रदेश में और यह मैंने discuss भी किया था आप लोगों से तो budget में भी इसको mention किया गया है तो please इसको जुरू important है ध्यान रखिएगा ठीक है और एक और चीज कहना है कि हमारा economic survey भी आ चुका है अगर आप लोगों ने economic survey नहीं देखा है तो please playlist में जाकर economic survey भी देखिए वो भी important है उसका part 2 अभी हो गया है और दो-तिन दिन में सारे part खतम कर दिया जाएंगे तो वो भी important है आपकी त्यारी के लिए तो उसको जरूर देखिएगा तो चलिए एपन 3.7 लाख पौधे high yielding variety के वो import किये जाएंगे न्यूजिलेंड से ठीक है तो यह value याद रखिएगा कितने है 3.70 लैक ठीक है और एक और चीज है कि दो center set किये जाएंगे होटी कल्चर की improvement के लिए एक शिलारो में और एक पालमपूर में तो याद रखिएगा कहां कहां पर center set होंगे शिलारो और पालमपूर में ठीक है तो यह चीज जूरूर याद रखिएगा ठीक है और एक cold storage for grading packaging मतलब यह तो marketing को improve करने के लिए बट यह important fact नहीं है बट आप इस चीज को ध्यान रखिगा शिलारो और पालमपूर में इंस्टॉल किये जाएंगे तो अगर आपको यह पसंद आया है तो आप जरूर हमें comment box में comment कर सकते हैं और इसका volume 2 में जल से जल लेके आऊंगा कल ही upload करूँगा तो थोड़ा सा बनाने में समय लगता है तो अगर कोई सच में पसंद आया है तो हमें जरूर comment box में comment करिएगा और आपको और कोई वीडियो economic survey या जो भी माचल जीके की वीडियो है वो आप प्लेलिस में जाकर देख सकते हैं तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही थैंक यू